Back to DS classes. DS classes में आप सभी स्टूडेंट का स्वागत है। मैं हूं दीपिका साहू और आप सभी के लिए लेकर आई हूं important do as directed. सबसे पहले हम लोग बच्चे समझेंगे फिल इन द ब्लैंक्स, फिर इसके बाद हम do as directed देखेंगे। जैसे कि आप फर्स्ट देख रहे हैं कि जुलाई कम्स, यहाँ पर ब्लैंक दिया है, फिर इसके बाद अगस्त दिया है। ये सारी important do as directed है जो आपको बोर्ड एग्जामिनेशन में देखने को मिलेगा, इसलिए मैं करवा रही हूँ, तो बड़े ध्यान से करिएगा। जैसे आप फर्स्ट देख सकते हैं बच्चों कि लिखा हुआ है कि जुलाई कम्स, यहाँ पर ब्लैंक दिया है, फिर इसके बाद आपको अगस्त दिया है, दिया है। अब आपको ये बताना है कि बिफोर आएगा, आफ्टर आएगा, विथ आएगा। अब बहुत से बच्चे इनको रट तो लेते हैं, लेकिन रटने से काम नहीं चलता है बोर्ड एग्जाम में। अब हो सकता है वो जुलाई की जगह कुछ और डाल दें और अगस्त की जगह कुछ और डाल दें, तो आपको इनका पता होना चाहिए। तो जुलाई कम्स अगस्त, पहले ये बताइए जुलाई पहले आती है या अगस्त? तो जुलाई पहले आती फिर अगस्त आता है, आता है कि नहीं? तो यहाँ पर क्या करना है आपको ये बताना है कि जुलाई के पहले अगस्त आता है क्या? आपको ये बताना है कि जो जुलाई है वो अगस्त के पहले आती है या नहीं। मैंने जैसा बोला ना फर्स्ट में कि आपको ये बताना है कि जुलाई पहले आता है या अगस्त, लेकिन इसमें यही मिस्टेक करते हैं बहुत सारे बच्चे। इसमें क्या करते हैं, आफ्टर कर देते हैं कि जुलाई के बाद क्या आता है अगस्त, लेकिन इसमें कम्स पूछा है, जुलाई कम्स बिफोर या आफ्टर, पहले ये बताइए, फिर उसके बाद अगस्त, मतलब जो है जुलाई जो है अगस्त के पहले आती है, तो जुलाई कम्स बिफोर अगस्त, समझ गए? मतलब यहाँ पर कम्स का मतलब पहले से है, किससे है? पहले से है कि जुलाई जो है आती है किसके पहले? अगस्त के पहले, ठीक है। तो आपको यहाँ पर बिफोर लिखना है, ठीक है। अब सेकंड देखिए बच्चों, ही इज ब्लैंक दिया है, फिर इसके बाद दिखा है होनेस्ट की ऑनेस्ट। बताइए बच्चों, ऑनेस्ट पढ़ेंगे इसे या होनेस्ट पढ़ेंगे? इसको हम पढ़ते हैं ऑनेस्ट। ऑनेस्ट मतलब होता है ईमानदार, और यहाँ पर मैं बात कर रही हूँ किसी व्यक्ति की, वो बहुत ईमानदार व्यक्ति है, ठीक है। अब आपको यहाँ पर ए भरना है, एन भरना है, द भरना है। अब बहुत से बच्चे तो एच देखकर ही ए भर के और आगे बढ़ जाते हैं, जो कि बहुत बड़ी बेवकूफ़ी होती है। ओ का प्रोनाउंसिएशन ओ होता है, ओ का प्रोनाउंसिएशन ओ होता है। तो अब यहाँ पर ओ जो है आपके हिंदी वॉवेल के अंतर्गत आते हैं, हिंदी वॉवेल के अंतर्गत आते हैं, तो हम क्या है, ये जो है जब भी हिंदी वॉवेल के अंतर्गत हम प्रोनाउंसिएशन करते हैं ब्लैंक के जस्ट वर्ड, मतलब जस्ट बाद वाले वर्ड को, तो वहाँ पर एन आता है।
समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो?
अगर हिंदी वॉवेल का प्रोनाउंसिएशन नहीं हो रहा है तो आप लपक के ए भर दीजिए, लेकिन यहाँ पर जो है वो लोग इतने बेवकूफ़ भी नहीं है कि आपको बनी बनाई खीर देंगे, आपको थोड़ा सा उबालना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा आपको यहाँ पर जो है सही प्रोनाउंसिएशन करना पड़ेगा। तो इसमें से ऑनेस्ट मैं बताती हूँ, आवर और ऑनरेबल ऐसे शब्द देंगे वो आपको जिनमें एच पहले होगा, तो थोड़ा ध्यान से देखिएगा क्योंकि इसमें ए आता है।
अब यहाँ पर थर्ड देखिए, you have to wait, you have to wait, यहाँ पर फिर ब्लैंक है, the signal is, the signal is green. आपको कब तक वेट करना पड़ेगा? जब तक कि सिग्नल ग्रीन नहीं हो जाता। ये जब तक जो मैंने बोला इसको क्या बोलेंगे? इसको बच्चों अंटिल बोलते हैं। जब कोई काम किसी का समय के अंतराल में हो रहा है तो उसको जबकि बोला जाता है, मतलब वाइल। और अगर हम ऐसे बोल रहे हैं कि जब तक ग्रीन सिग्नल नहीं हो जाता है, जब तक आपको इंतज़ार करना पड़ेगा, तो यहाँ पर क्या आएगा आपका? अंटिल आएगा। आगे देखिए, अब इसे आपको दिया है फोर्थ वाला कि सी ब्लॉन्ग, इसके बाद सॉरी सी, फिर इसके बाद ब्लैंक दिया है, फिर इसके बाद क्या लिखा है आपका? A song, C blank a song. अब यहाँ पर सिंगिंग आया, सिंग आएगा या फिर संग आएगा। बहुत से बच्चे संग भर के निकल जाते हैं, सोचते हैं पास्ट इंडेफिनिट है। आप यहाँ पर देख रहे हैं हेल्पिंग वर्ब नहीं आई। अगर ये पास्ट इंडेफिनिट टेंस होता तो इसमें सेंग आता, ना कि संग, क्योंकि सिंग की सेकेंड फॉर्म होती है क्या आपकी सेंग होती है।
अब मतलब कुछ
बहुत से बच्चे सोचते हैं इसमें संग आएगा, लेकिन जो कि गलत है, इसमें सिंग्स आएगा, क्योंकि प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में ही सी टाइम के साथ ऐसे ई एस आता है। और इसमें सिंगिंग का तो कोई ऑप्शन ही नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि I N G form जब आती है, जब इज एम आर या वाज वर या सेल विल भी होता है, इसमें है क्या? नहीं है, तो इसमें क्या आएगा? सिंग्स आएगा। आगे बढ़ते हैं फिफ्थ की ओर। Blank I come in sir, most popular और मोस्ट फेमस सेंटेंस है आपका, और आप हमेशा बोलते भी हैं कि may I come in sir. कभी भी हम जब किसी बड़े से परमिशन लेते हैं या फिर फॉर्मल जगह पर परमिशन लेते हैं तो हमेशा मे आता है। और इसका सेंस क्या निकलता है? इसका सेंस निकलता है सकता है। सिक्स्थ वाला देखिए, distribute the sweets blank, blank है, फिर इसके बाद फ्रेंड्स है। तो आपको ये ब्लैंक में क्या भरना है बच्चा? अमंग या बिटवीन। देखिए बिटवीन जो है दो के बीच में भराता है, मतलब कि बात हो रही हो दो जन की, दो कोई भी पर्टिकुलर इंसान की बात हो तो अमंग नहीं, मतलब बिटवीन आता है। और अमंग कब आता है बच्चों? अमंग जब आता है जब आपका क्या रहता है, दो से ज़्यादा की बात हो रही है। तो यहाँ पर आप फ्रेंड्स को देखकर समझ गए होंगे कि ये जो है किसकी बात हो रही है, इसमें बहुत सारे दोस्तों की बात हो रही है, मतलब अनगिनत है, अनकाउंटेबल है। मतलब यहाँ पर क्या आएगा आपका? अमंग आएगा, ठीक है। मतलब बहुत सारे फ्रेंड्स हैं, मतलब बहुत सारी संख्या है, दो से तो ज़्यादा ही होगी, तो इसीलिए यहाँ पर ये आएगा। अब अगर आप सेवन देखेंगे कि ही डाई ब्लैंक, फिर इसके बाद क्या आएगा? हार्ट अटैक। वो किसकी वजह से शांत हो गए? हार्ट अटैक की वजह से। अब आप ये बताइए यहाँ पर क्या आएगा? देखिए जब भी, जब भी कोई इंसान डिसीजेस की वजह से ख़त्म होता है, किसकी वजह से ख़त्म होता है? डिसीजेस की वजह से ख़त्म होता है, तो क्या होता है आपका? ऑफ आता है। क्या आता है? ऑफ। क्यों आता है? क्योंकि कभी भी कोई बीमारी की वजह से शांत हो रहा है, ख़त्म हो रहा है, डाई हो रहा है, तो डाई के साथ हमेशा फिर ऑफ आएगा, ये वाला ऑफ है ना।
तो फर्स्ट में क्या आएगा बिफोर, सेकंड में क्या आएगा ए, फिर क्या आएगा अनटिल, फिर क्या आएगा सिंग्स, फिर क्या आएगा मे, फिर क्या आएगा अमंग, फिर आएगा ऑफ। आई बस समझ आप सभी को। चलिए do as directed की तरफ देखते हैं, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए बच्चों। फर्स्ट देखिए, swimming is a good habit. तो स्विमिंग है वो क्या है, एक गुड हैबिट है, एक अच्छी आदत है। तो अब आपको rewrite the sentence beginning with it, आपको किससे स्टार्ट करना है, इट से। तो अपन कुछ ऐसे बोलेंगे कि it is said, it is said that. ऐसा हमेशा होता है कि जब भी वो इट से बोलते हैं ना तो हमें इट इज करके, इट इज करके सैड करना पड़ता है और फिर दैट लगाना पड़ता है, क्योंकि यहाँ से ये बोला जा रहा है कि ऐसा कहा जाता है कि जो स्विमिंग है वो एक अच्छी आदत है। समझे आप? तो आपको हमेशा जैसे कभी भी कोई भी सेंटेंस इट से स्टार्ट करने के लिए दिया जाए तो आप लोग हमेशा इट इज सैड दैट करके फिर जो भी सेंटेंस है, जो भी सेंटेंस है वो लिख दीजिएगा, ठीक है। अब अगर सेकंड देखेंगे कि Meeta does her work, Meeta ऐसा भी किसी का नाम होता है, मीता, नीता सुना है, मीता नहीं सुना, लेकिन फिर भी यहाँ पर लिखा है तो अपन इसका अप्रिशिएट करेंगे। लेकिन मीता डज हर होमवर्क, जो मीता है उसने अपना काम कर लिया। चेंज इनटू नेगेटिव, इसको आपको नेगेटिव में कन्वर्ट करना है, कैसे करेंगे? देखिए यहाँ पर सबसे पहले कंडीशन देखिए, कहीं आपको हेल्पिंग वर्ब दिख रही है, नहीं दिख रही है, क्यों? अब यहाँ पर कुछ बच्चे डज को ही हेल्पिंग वर्ब समझ लेते हैं और नॉट लगाकर पूरा काम तमाम कर देते हैं, जो कि नंबर कटने वाली बात होती है बच्चों। देखिए यहाँ पर जो डज है वो एक्शन वर्ब है, डज मतलब होता है करना, ठीक है। तो आपको क्या करना है, इस डज के साथ नॉट लगाना है, लेकिन ये वाला डज नहीं है वो। जैसे मैंने बोला कि मीता, मैंने बोला मीता ड्रिंक, मैंने बोला मीता ड्रिंक्स टी, मान लीजिए मैंने ये बोला, तो यहाँ पर आप डज नॉट लगाएंगे इसको नेगेटिव बनाने की, फिर इसको फर्स्ट फॉर्म में लिखेंगे। इसी प्रकार आपको यहाँ पर बच्चों क्या करना है, ये जो डज है इसकी फर्स्ट फॉर्म लिखनी है जो कि डू होती है। तो यहाँ पर हम समझ गए कि ये जो है हेल्पिंग वर्ब नहीं है, इसमें एस या ई एस लगाए तो ये प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस है, और इसमें क्या होता है डज नॉट लगाकर हम क्या लिखते हैं, आपका डू लिखते हैं, मतलब Meeta does not do her homework, ठीक है। तो बस आपको कुछ नहीं करना है बच्चों, यहाँ पर डज नॉट लगाकर आपको इसकी मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लिखनी है। तो Meeta does not do her homework. अब आपको एक कन्फ्यूजन और होगा कि इसमें डज ही नॉट क्यों लग रहा है, डू नॉट क्यों नहीं लग रहा है, क्योंकि ही she it name के साथ बच्चों हमेशा जो है आपका डज नॉट आएगा। अब आप आगे देखिए कि मैरी सैड, मैरी ने कहा कि आई विल स्टडी, मैं पढ़ूंगा। मैरी ने कहा कि मैं पढ़ूंगा। अब आपको इसको नरेशन नहीं करना है, यहाँ पर चेंज द स्पीच आ जाए, चेंज द इनडायरेक्ट स्पीच आ जाए या फिर नरेशन आ जाए, बात एक ही हो रही है कि इनको पूरा कंबाइन करके लिखना है, ठीक है। अब आपको लिखना कैसे है कि मैरी, अब जैसे पहले से सैड आ रहा है तो उसके साथ दैट लगा दीजिए, मैरी सैड दैट। अगर यहाँ पर से आता ना बच्चों, एस A Y, या फिर ये आता कि टी ए एल, तो आपको क्या करना पड़ता, इसके लिए सैड लिखना पड़ता और इसके लिए आपको टोल्ड लिखना पड़ता, क्योंकि ये जो है सेकंड फॉर्म में चला जाता है। ठीक है, कभी ये भी हम आपको फुर्सत में सिखाएँगे कि डायरेक्ट और इनडायरेक्ट स्पीच में ऐसा क्यों होता है। ठीक है, लेकिन अभी बोर्ड एग्जामिनेशन सर पे है तो हम अपना मेन मेन काम करते हैं। Mary said that she would study. देखिए यहाँ की जो हेल्पिंग वर्ब है वो एक आगे स्टेप ले लेती है, जो कि विल की आगे स्टेप होगी, मतलब सेकंड फॉर्म होगी, सेकंड मतलब पास्ट की हेल्पिंग वर्ब होगी वुड, और ये जो है इसके हिसाब से चेंज होगा। ठीक है, समझ गए आप लोग, बस इतना ही करना है। अब आप पर फोर्थ वाला देखेंगे, she was writing a letter, वो क्या कर रही है, लेटर लिख रही है, इसको पैसिव वॉइस में चेंज करना है। तो बच्चों पैसिव वॉइस के लिए हमें सबसे पहले क्या लिखना पड़ता है, मैंने कुछ समझाया, सुनाई दिया आपको? मैं तो कुछ बोली ही नहीं। आपको क्या लिखना है, सबसे पहले ऑब्जेक्ट लिखना है। तो आपने यहाँ पर अ लेटर लिखा, अब यहाँ पर वाज लिखा था। कभी भी आपको कोई भी हेल्पिंग वर्ब दी जा रही है, अगर कॉन्टिन्यूस वाली दी जा रही तो बीइंग लगाएँगे आप लोग बच्चों, और अगर has have shall will have दी जा रही तो बीइंग लगाएँगे। तो यहाँ पर वाज दी थी तो मैंने बीइंग लगा दी, अ लेटर वाज बीइंग। अब आपको इसकी थर्ड फॉर्म लिखनी है जो कि रिटर्न होती है। फिर इसके बाद आपको बाय लिखकर इसका ऑब्जेक्ट फॉर्म लिखना है जो कि हर होता है। ठीक है, ही का क्या होता है आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। इसका देखिए बच्चों पांचवी का, the boy is my nephew, the boy is wearing a red shirt. जो बॉय है वो मेरा नेफ्यू है, क्या है, भतीजा है, जिसने रेड शर्ट पहना हुआ है। अब आपको हु का यूज़ करना है, आपको कुछ नहीं करना, पहले आपको जो है उसकी आइडेंटिटी बताना है कि उसने पहना क्या है या फिर कहाँ खड़ा है या क्या कर रहा है। फिर आप जो है रिलेशन जो है बाद में बताएगा, ये बाद में और ये पहले, समझ गए? बस कुछ नहीं करना है, यही करना है। द बॉय लिखकर आपको क्या लिखना है, द बॉय के जस्ट बाद आएगा हु, हमेशा। The boy who is wearing a red shirt, but यहाँ पर आप हु लगा दीजिए, बाकी वैसे का वैसा लिखिए। फिर आपको जो है, आपने जो है इसको आप देख रहे हैं द बॉय, मतलब इस वही द बॉय की बात हो रही, तो आपको सिर्फ यहाँ से लिखना है कि इज़ माय नेफ्यू, क्या है वो मेरा नेफ्यू है। ठीक है, समझ गए आप? कुछ नहीं करना है, इन दोनों के ये दो दो लिखे थे तो हमने इनको कॉमन लिया है और कुछ नहीं किया है। तो the boy who is wearing a red shirt is my करके लिख देना है आपको कि इज़ माय नेफ्यू. अब आप सिक्स देखिए बच्चों की ही हैव, क्या लिखा है ये, he have gone to school, वह कहाँ गई है, कहाँ गया है, स्कूल जा चुका है। अब आपको करेक्ट द सेंटेंस करना है, तो मैं आपको बता देती हूँ बच्चों कि जो आपका प्रेजेंट परफेक्ट टेंस होता है उसमें ही, सी, इट और नेम के साथ क्या आता है आपका, क्या आता है बच्चों, हैज़ आता है। क्या आता है, हैज़ आता है। तो इसीलिए ये सेंटेंस इनकरेक्ट है कि यहाँ पर जो है आपका हैव लिखा है, आपको हैज़ लिखना है। He has gone to school. अब आप सेवेंथ देखिए, the thief saw the police he ran away. जैसे ही, जैसे ही थीप ने पुलिस को देखा वो भाग गया। एज सून एज लगाना है, इसका मतलब भी यही होता है कि जैसे उसने देखा वैसे ही वो भाग गया। तो आपको कुछ नहीं करना है, इसको फर्स्ट में लिखना है बच्चों, हमेशा यही करें आप। As soon as the thief saw the police he ran away. बस आपको यहाँ पर फर्स्ट में लिखना है, जैसे आप एज में करते थे ना वैसे ही आपको इसमें करना है, दैट्स इट। तो यहाँ आपकी ये वीडियो होती है ख़त्म ख़त्म। अब आपको अगर अगली वीडियो देखनी है जो कि do as directed की है, जो कि आपके बोर्ड एग्जामिनेशन के लिए class 10th, 12th, 9th and 11th वालों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा, मैं उसके लिए आपके लिए वीडियो ज़रूर लेकर आऊँगी। Thank you so much for watching this video. Thank.